Welcome everyone, आप सभी का स्वागत है टेक 10 शो में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है quick sand. तो बहुत लोग ये समझ रहे होंगे कि quick sand क्या है, किसी भी तरह की एक मिट्टी होगी, एक sand होगी, लेकिन ये किसी तरह की कोई sand नहीं है। ये क्या है, एक condition है। ये क्या है, एक condition है जो कि किस में आकर होती है, sand में आकर होती है। अब ये quick sand है क्या, ये समझना बहुत ज़रूरी है। मैं मान लेता हूँ कि एक ये soil है जो कि पानी में क्या हुआ है, डूबा हुआ है, ठीक है। ये कोई स्ट्रक्चर है यहाँ पे, और यहाँ पे पानी क्या हुआ है, भरा हुआ है। अब क्या हुआ कि यहाँ से पानी सीप करके क्या चले गया, नीचे चले गया, और यहाँ पे तो क्या था, पानी प्रेजेंट नहीं था। और ये क्या हुआ, आपको ये देखने को मिला कि पानी धीरे धीरे सीप करके ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। पानी क्या कर रहा है, नीचे से सीप होके ऊपर की तरफ आ रहा है। तो फ्लो क्या है, अपवर्ड है, फ्लो अपवर्ड, अपवर्ड फ्लो। तो जब फ्लो अपवर्ड होगा तो सीपेज भी कैसा होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। सीपेज इन अपवर्ड डायरेक्शन। तो सीपेज जब अपवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा तो उसका प्रेशर भी अपवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा, तो सीपेज प्रेशर भी अपवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा। सीपेज प्रेशर अपवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा तो देखते हैं इफेक्टिव स्ट्रेस के साथ। इफेक्टिव स्ट्रेस आप जानते हैं total stress minus pore water pressure. और जो यहाँ पे पानी में जो प्रेशर, यहाँ पे soil के अंदर जो यहाँ पे soil है उसमें जो प्रेशर काम कर रहा है वो कौन सा है, सीपेज प्रेशर है। तो मैं इसको क्या लिख देता हूँ, पी एस लिख देता हूँ। अब जैसे जैसे सीपेज बढ़ता चले जाएगा, सीपेज प्रेशर बढ़ता चले जाएगा, सीपेज प्रेशर जैसे जैसे बढ़ेगा इफेक्टिव स्ट्रेस क्या करेगा, धीरे धीरे डिक्रीज करेगा। इफेक्टिव स्ट्रेस डिक्रीज करेगा। ऐसा भी हो सकता है कि एक टाइम ऐसा आ जाए इफेक्टिव स्ट्रेस किसके बराबर हो जाए, ज़ीरो के बराबर हो जाए। अगर इफेक्टिव स्ट्रेस ज़ीरो हो गया तो हमें ये पता है कि भाई जो shear strength of soil होती है वो C plus sigma effective into tan phi, और कोहेजनलेस soil में जो कोहेजन है ही नहीं तो सी की वैल्यू क्या होगी, ऑलरेडी ज़ीरो होगी। सिग्मा की वैल्यू ज़ीरो हो चुकी है यहाँ से, मतलब शीयर स्ट्रेंथ क्या हो गई, ज़ीरो हो गई। जब शीयर स्ट्रेंथ ज़ीरो हो गई तो ये इस अपवर्ड फ्लो की वजह से, इस सीपेज प्रेशर की वजह से ऐसा हो सकता है कि यहाँ की जो मिट्टी, यहाँ पे जो soil sand प्रेजेंट है, अब ये क्या करने लग जाएगी, फ्लो करने लग जाएगी, फ्लो करने लग जाएगी। किसके साथ, उस पानी के पार्टिकल के साथ। तो अब sand as well as water particle क्या होने लग जाएंगे, साथ में फ्लो होने लग जाएंगे, फ्लो होने लग जाएंगे। तो यहाँ पे क्या कैविटी, कैविटी फॉर्म होने लग जाएगी, गड्ढा फॉर्म होने लग जाएगा, और ये धीरे धीरे क्या बढ़ते होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, और एक पाइप का क्या ले लेगा, फेस ले लेगा। इस condition को हम quick Sand condition बोलते हैं। और ये पाइप के जैसा स्ट्रक्चर ले ले रहा है, इसलिए हम इसे piping Condition भी बोलते हैं। साथ में मिट्टी देख रहे हैं हम, क्या हो रही है, फ्लो होके चले जा रही है पानी के साथ, इसीलिए हम इसे फ्लोटिंग Condition भी बोलते हैं। तो piping भी इसी को बोला जाता है, फ्लोटिंग भी इसी को बोला जाता है, quick Sand Condition भी इसी को बोला जाता है। साथ में इसको एक नाम से और बुला लेते हैं, sand बॉइलिंग। तो sand बॉइलिंग भी इसी को बोला जाता है। तो आप समझ गए होंगे कि ये quick Sand क्या है, किसी तरह की मिट्टी नहीं है, ये किसी तरह की Condition है। साथ में एक चीज़ एग्जाम में और पूछी जाती है, critical hydraulic gradient for quick sand condition क्या होता है, तो वो G minus one upon one plus E. ये कैसे आया, इसका क्या यूज़ है, जब हम पूरे लेक्चर soil के करेंगे तो उसमें इसका डिस्कशन भी होगा, लेकिन अभी के लिए आपको ये याद रखना है। आईसी की value for fine sand, fine sand के लिए क्या होती है, अक्सर पूछ लिया जाता है, तो आपको याद रखना है वन यूनिटी, ठीक है। साथ में ये quick Sand Condition हमें सिर्फ कोहेजनलेस soil में देखने को मिलती है, कोहेजन, कोहेसिव soil में देखने को नहीं मिलती। दूसरी बात, कोहेजनलेस soil, ठीक है, और कोहेजनलेस soil में भी अगर मैं आपसे बात करूं तो ये fine sand and coarse silt में देखने को मिलती है। Fine sand and coarse silt. तो बहुत बार एग्जाम में ऐसे पूछ लिया जाता है, तो आप आंसर वहाँ पे कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।